हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है MEmu 7.2.9 Android emulator कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 10, 8, 7 के अंदर वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है MEmu और इंटर कर देना है। इंटर करते ही यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते MEmu का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस लिंक को कॉपी कीजिएगा, अपने ब्राउजर की यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होते ही आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते ही यहाँ पे आपको दिख जाएगा डाउनलोड के लिए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे वर्जन 7.2.9 लिखा हुआ आज के डेट में यही है। तो आपको क्या करना है, या तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ से छोटा EXE डाउनलोड होगा। यदि आप ऑफलाइन इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा, यही सबसे अच्छा है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, जहाँ भी आप EXE को सेव करना चाहते हैं फोल्डर सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं आपका EXE डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है। ये टोटल 441 MB का है, तो आपको क्या करना है, इसको डाउनलोड कर लेना है। चलिए डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। आप देख रहे हैं मेरे केस में डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से दिख जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है, अप्लाई कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप EXE के ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप EXE के ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा, लेकिन मैं आपको हमेशा बोलूंगा रन एडमिनिस्ट्रेटर मोड में ही आपको इंस्टॉल करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कस्टमाइज दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यदि मान लीजिए आपके केस में यहाँ पे बाय डिफॉल्ट सी ड्राइव दिखाता है तो आपको क्या करना है, इसको चेंज कर लेना है। कभी भी कोई गेम आपको सी ड्राइव के अंदर इंस्टॉल नहीं करना है। इसका दो रीजन होता है। पहला कि मान लीजिए यदि आप बहुत सारा गेम सी ड्राइव के अंदर इंस्टॉल कर देंगे तो इससे क्या होता है, सी ड्राइव का डाटा फुल हो जाता है। डाटा फुल होने के कारण आपका पीसी या लैपटॉप हैंग होना शुरू हो जाता है। दूसरा कि मान लीजिए बड़ी मुश्किल से आप बहुत सारा गेम डाउनलोड करते हैं, लेकिन होता क्या है, दो महीने बाद चार महीने बाद कभी भी आपका विंडो करप्ट हो जाता है, तो आपको क्या करना होता है, फिर से विंडो इंस्टॉल करना होता है। जब आप विंडो इंस्टॉल करेंगे तो होता क्या है, सी ड्राइव का सारा डाटा डिलीट हो जाता है। इसके साथ ही आपने जितना भी गेम डाउनलोड किया होगा सारा डिलीट हो जाएगा, आपको फिर से सारा गेम डाउनलोड करना पड़ेगा। इसीलिए आपको क्या करना है, सी ड्राइव को छोड़ के बाकी जिस भी ड्राइव के अंदर ज्यादा स्पेस हो उस ड्राइव के अंदर आपको इंस्टॉल करना है। इसके कारण क्या होगा, आपका सारा गेम का डाटा सेव रहेगा, आपको फिर से डाउनलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। दूसरा ड्राइव सेलेक्ट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे ब्राउज दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे दिस पीसी या माई कंप्यूटर दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सी ड्राइव को छोड़ के बाकी जिस भी ड्राइव के अंदर ज्यादा स्पेस हो उस ड्राइव के अंदर आपको इंस्टॉल कर लेना है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको अपने केस में दिखाता हूँ। मेरे केस में मैं आपको डी ड्राइव के अंदर इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। आप भी जिस भी ड्राइव के अंदर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं उस ड्राइव के ऊपर आपको क्या करना है, डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, सेलेक्ट फोल्डर के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको इंस्टॉलेशन का पाथ दिख जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्विक इंस्टॉल दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे बस आपको कुछ सेकंड वेट करना है, ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाएगा। चलिए अभी हम कुछ सेकंड वेट करते हैं, आपको इसके बाद आगे का प्रोसेस बताता हूँ। कुछ सेकंड के बाद इस तरह से ऑटोमेटिक ब्राउजर के अंदर एक पेज ओपन हो जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, इस पेज को क्लोज कर देना है। इसके बाद आपको ब्राउजर को मिनिमाइज कर देना है। मिनिमाइज करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे अभी लॉन्च नाउ लिखा हुआ आ गया। इसका मतलब ये गेम इंस्टॉल हो चुका है। और आप देखिएगा डेस्कटॉप पे भी शॉर्टकट आइकन आ जाएगा। इस तरह से आप देख रहे हैं दो शॉर्टकट आइकन आ गया। चलिए अभी हम लॉन्च नाउ पे क्लिक करते हैं। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे ऑटोमेटिक ये कुछ इंस्टॉलेशन होगा फर्स्ट टाइम। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको वेट करना है। देख रहे हैं मेरे केस में 100% कंप्लीट होने के बाद ऑटोमेटिक ये विंडो ओपन हो चुका है, विदाउट कोई एरर ये ओपन हो चुका है। चलिए अभी मैं इसको क्लोज कर देता हूँ, फिर से भी आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। ओपन करने के लिए या तो आप डेस्कटॉप पे जो शॉर्टकट आइकन है या तो आप यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या नहीं तो आप यहाँ सर्च बार में जाकर सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा। चलिए मैं अपने केस में डेस्कटॉप पर जो शॉर्टकट आइकन है इसी के ऊपर डबल क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से ओपन हो जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे ओपन हो चुका है विदाउट कोई एरर। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे भी कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करते हैं, आप देख रहे हैं ऑटोमेटिक ये स्टार्ट हो चुका है विदाउट कोई एरर। अब आप इसको यूज कर सकते हैं। कुछ सेकंड वेट कीजिएगा तो ऑटोमेटिक बाय डिफॉल्ट जो भी ऐप होगा वो इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं बाय डिफॉल्ट ये सारा इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको क्या करना है, जो भी गेम या जो भी एंड्रॉइड ऐप इंस्टॉल करना चाहते हैं इसके लिए आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जीमेल अकाउंट से साइन इन कर लेना है। साइन इन करने के लिए यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जीमेल आईडी डाल देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड के लिए पूछेगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे पासवर्ड डाल देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते हैं यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है यस I am in. इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते हैं यहाँ पे क्या करना है, आपको I agree पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे बोलता है बैकअप के लिए, तो आपको क्या करना है, यदि आप जीमेल पे बैकअप चाहते हैं तो इसको ऑन रहने दीजिएगा। यदि आपको जीमेल पे बैकअप नहीं चाहिए तो इसको क्या करना है, बंद कर देना है। इसके बाद आपको I accept पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये लॉग इन हो जाएगा। चलिए अभी हम इसको बड़ा कर देते हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ से कोई भी ऐप सर्च करके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। कोई भी गेम आप डाउनलोड करना चाहते हैं यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, फिर इसको खेल सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको कोई भी ऐप आपको इंस्टॉल करके दिखाता हूँ। इसी तरह से आप कोई भी ऐप इंस्टॉल कर लीजिएगा, चाहे वो गेम हो या एंड्रॉयड ऐप हो, कोई भी ऐप आप यहाँ से सर्च करके इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। आप देख रहे हैं मेरे केस में ये इंस्टॉल हो चुका है। अब आप इसको ओपन करके भी दिखा देता हूँ। इस तरह से कोई भी एंड्रॉयड ऐप इसके अंदर आप डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। कोई भी गेम आप डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। इस तरह से आप इसको इंस्टॉल करके यूज कर लीजिएगा। यही आज का हमारा टॉपिक था। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.